निमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब आज हम जानेंगे एक्सेल रियालिटी सेल प्राइट टार्गेट दोजा चोबीस दोजार पचीर दोजा तीस के बारे में आगर इन सालों में इस सेरी की वैल्यू क्या बताई जा सकती है ठीक है तो दोस्तों जो रिपोर्ट है आपने एक बात आती है पिछले पांच सालों की सेर की कीमत में बड़े बदला हो तो जैसा कि हम देख सकते है ग्यारा जुन दोजार अठार को कंपनी की सेर की वैल्यू जो थी वह 0.60 पैसे थी ठीक है 60 पैसे और 12 जुन 2023 को यह वैल्यू 0.40 पैसे हुई है और 23 में 2022 को यह वैल्यू 6. 20 रुपया तक गजा के आई है और मैंतम अगर बात करें तो 13.30 तक ठीक है तो जैसा कि हम देख सकते हैं कंपनी 0.60 वैल्यू से लेके 13 तक मैंतम गई है जो एक अच्छा संकेत है पर इसमें बुरा संकेत है यह अगर यह 11 तक गई थी फिल लगातर इसमें गिरावट हुई ह 2020 के बाद से और आखिर क्या करने इतनी जादा गिरावट का वह भी हम आगे पता करेंगे और यहां पर हमने एक वाइट वोड को रखा हुआ है जिसमें हम प्लस पॉंट और माइनस पॉंट को एड करेंगे तो जैसा कि हमने देखा वह कंपनी ने रिटरन तो काफी अच्छ तो अब देख लेते कंपनी कितना प्रोफिट बना रही है तो कंपनी 2019 में 11 करोड का प्रोफिट 11 करोड का एवनिव बना रही थी नेट इंकम जो थी 0.22 करोड की थी और 2023 में यह 11 से 9 हो गई है और भाई यह 0.22 से माइनस चोंतिस हो गई है ठीक है यहां पर भी माइनस यहा संगेत नहीं है अब बात आती पिछले कुछ सालों में कंपनी की संपती में फेर फार तो कंपनी की संपती में होता है जैसे कंपनी के एसेट हो गए जैसे कार खाने ओफिस बगएर ठीक है तो उन्हों कंपनी बढ़ा रही है घटा रही है 2019 में कंपनी के बास 124 करोड की जो पढ़ जाते है ठीक है समय के साथ ही चंपनी की जो शंपती है वो लगाता नहीं बड़ रही है और नहीं बड़ीए तो इससे जो कंपने के रेवेण्य के वह भी अच्छा नहीं बन पाएगा जो लगाता कम हो रहा है तो यह टो यह नि से वंपरिदे दोडला अभी नेक्स नीला अभी नेक्स चीज देखते थे क्रोड़िदेंट् नेख्य City आतीय है lie कंपनी के दूपर डिया गया दिया लिए अगर विपनी कंपनी बनारी यह कंपनी की बड़ रही है कंपनी कैसे देखी इस्रिखी इसी कारण से कंपनी ने अभी तक कोई भी किसी भी तरह का डिविडेंट नहीं दिया गया है आगी जो नेक्स चीज़ा वो काफी इन्वोटेंट मानी जाती है से रोल्डिंग पैटर इससे हमें पता चलेगा कि इस कंपनी में कौन-कौन से इन्वेस्टर के दौरा से रोल्ड जो भारति ये बड़े इन्वेस्टर उनका समावेस होता है इनके दौर में किसी भी तरह का निवेस्ट नहीं किया गया जो भी अच्छा संक्यतनी है फोरां इस्टूट्रेशन जो विदेशी इन्वेस्टर उनके दौरा भी 0.06% की वोल्डिंग की गई है जो भी लगातार कम होती भी देखी जा सकती है यह भी नाके बरोबर है इसलिए यह एक अच्छा संक्यतनी है और यहां पर इंवेस्टर जो है 79% है जो कि यह काफी खत्रा गिना जा सकता है जो कि जैसा कि हम जानते रिटेल इन्वेस्टर इतनी ज्यादा मात्रा में होते हैं ठीक है उतना हमे अच्छा संगेत नहीं माना जाता है इसका क्या कारण है वह यहां पर हमने दिया हुए अपको कोई सजेशन दे रहे बहुत को खरीद लो या इस नी वैली चली जाए घीए यह इतनी कम हो जाएगा इए यह सिर्फ आपके ली एक जनकरी के तोर पर है तो देखिए जो expert के दोवारा जो value बताई जा रही है काफी सारी report के अनुप के दोवारा ठीक है अब local करते हुए तो सबसे पहले लिए 2024 में यह value क्या तो स्थीर रह सकती है ठीक है यह stable रह सकती है 0.80 पैसे तक जाने की संभावना है ओके अभी दोजार अगर 25 की बात करें तो जो यह value बताई जा रही है एक रूपैसे लेके 1.5 रूपैस तक जाने की संभावना बताई जा रही है और 2030 तक यह value जा सकती है इसमें भाई कोई value नहीं बताई है expert के दौरा इसमें बताई गया आने वाले समाचार के बार में update रहे ताकि सही समय पर सही value की जा सके तो भई कमपनी का भी हमें पता नहीं चल रहा है कमपनी के आगे क्या planning है यह जैसा ही update होगा हम आपके साथ भी update करेंगे अभी तक की 2030 की value निकाले नहीं जा सकती है तो दोस्तों उसके अलब हमने conclusion दिया हुए यह आपको पढ़ना काफी important हो सकता अगर आप इसमें इनके investor हो या निवेस करने का सोच रहे हो तो अगर plus point minus point की बात कर तो भई company में दो plus point दीखे है हमें और एक minus point दीखा है और यह दो कुछी वीडियो कर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर लेना और आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब करना पूले तो चलिए मिलते है नेक्स्ट वीडियो में